हेलो फ्रेंड्स, सिद्धार्थ अगेन। आज मैं आपको एक लाइव हैकिंग एग्जांपल दिखाऊंगा। बिलीव मी फ्रेंड्स, ये एक आई ओपनर एग्जांपल है और आप देखेंगे कि हैकर्स कितने आसानी से आपका Bank Password, आपका Facebook Password, आपका इंस्टाग्राम पासवर्ड, कोई भी टाइप का पासवर्ड हैक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये एक आई ओपनर वीडियो है, प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि एग्जैक्टली इसमें होता क्या है। इस टाइप के अटैक को कहा जाता है Credential Harvesting अटैक। फ्रेंड्स, इसमें हैकर आपको एक बहुत ही जेन्युइन दिखने वाली मेल भेजेगा, जिसको देख के ऐसा लगेगा कि ये बहुत ही नॉर्मल मेल है और एक जेन्युइन सोर्स से आई है। फॉर एग्जाम्पल, ये देखिए, ये एक मेल मुझे आई है, सस्पिशियस एक्टिविटी डिटेक्टेड। मैं इसको डबल क्लिक करके ओपन करता हूं और इसमें क्या लिखा है, dear Facebook user, we have detected suspicious activity related to your Facebook account. We recommend you to please log in to your account and check if everything is all right. Please log in here to confirm. तो फ्रेंड्स, देखने में ये बहुत ही नॉर्मल मेल लग रही है, इसमें कोई डाउट नहीं लग रहा है। अगर आप इसकी डिटेल्स भी देखेंगे तो ये सिक्योरिटी एडमिन फेसबुक ने भेजी है और भेजने वाले का ईमेल आईडी है security dot admin at Facebook dot com और ये मेरा ईमेल आईडी है। तो फ्रेंड्स, देखने में बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। तो ये मेल पढ़ के सबसे पहला एक्शन मेरा यही होगा कि मैं अपना लॉगिन करके अकाउंट चेक करूंगा। तो मैंने यहाँ लॉगिन पे क्लिक किया और ये फेसबुक का पेज ओपन हो गया। अब ये मेरी डिटेल्स मांग रहा है, तो मैंने अपना ईमेल आईडी डाला support at cyberbase dot in. इस वीडियो के लिए मैंने एक टेम्पररी पासवर्ड क्रिएट किया है, नोकिया मोबाइल, और इतना लिखने के बाद मैं इसमें लॉगिन करूंगा। तो फ्रेंड्स देखिए, तो जैसे ही मैंने लॉगिन का बटन प्रेस किया फ्रेंड्स, ये वापस एक लॉगिन मांग रहा है और अभी ये फिर से मुझे अपनी इंफॉर्मेशन इसमें डालने के लिए बोल रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें आपकी बार अपनी इंफॉर्मेशन डालूंगा तो ये सब कुछ ठीक ठाक रहेगा और फेसबुक ओपन हो जाएगा। लेकिन इतने में बहुत कुछ बैकग्राउंड में हो चुका है। जो मैंने पहले लॉगिन अटेम्प्ट किया था वो एक बेसिकली फेक पेज था जो कि किसी हैकर ने मुझे भेजा था, और मैं अब आपको हैकर का कंप्यूटर दिखाऊंगा। सो ये है हैकर का कंप्यूटर और ये हो सकता है दुनिया के किसी भी कॉर्नर में बैठा हो, लेकिन उसने आपका पासवर्ड अब तक हैक कर चुका है और उसके पास पूरी डिटेल्स आ चुकी होंगी। और अगर आप देखेंगे तो इस कंसोल में ये देखिए, आपका ईमेल आईडी इसने कैप्चर कर लिया support at cyberbase dot in, और ये देखिए नोकिया मोबाइल पासवर्ड। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कितने आसानी से आपको पता भी नहीं चला, आपने फेसबुक में लॉगिन भी कर लिया और हैकर के पास आपका यूजर नेम और पासवर्ड दोनों आ चुका है। कई लोग सोचेंगे कि अगर फेसबुक का पासवर्ड हैक भी हो गया तो, तो क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही कॉमन तरीका है हैकिंग का। इसमें हैकर्स आपके फेसबुक अकाउंट का एक क्लोन अकाउंट क्रिएट करते हैं, जिसमें कि वो आपकी पूरी फ्रेंड्स लिस्ट को डाउनलोड कर लेंगे और आपके फ्रेंड्स को वो कांटेक्ट करेंगे थ्रू चैट्स।
यहाँ एक बात ध्यान रखने वाली होती है कि आपके जो फ्रेंड्स को वो लोग कांटेक्ट करेंगे वो कभी भी फ़ोन पे या डायरेक्ट बात करके नहीं करेंगे, सिर्फ चैट्स पे करेंगे। और हफ्ते दस दिन बाद वो आपके फ्रेंड्स को बोलेंगे कि मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे या तो पेटीएम या बैंक के थ्रू पैसा भेजिए। इसमें एक खास बात यह है कि आपके जो फ्रेंड्स होंगे वो भी आपको थ्रू चैट ही कांटेक्ट कर रहे होंगे। उनको ये नहीं पता होगा कि वो एक्चुअली एक क्लोन्ड अकाउंट से कांटेक्ट कर रहे हैं जहां पे एक हैकर बैठा है और वो आपके फ्रेंड्स को बराबर जवाब देता जाएगा। आपको खबर भी नहीं लगेगी कि ये सब आपके बैकग्राउंड में चल रहा है और आपके फ्रेंड्स आपको पैसा भेजते जाएंगे और हैकर आपके नाम पे पैसा इकट्ठा करता जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही कॉमन तरीका हो चुका है आज की तारीख में और इसका रूट रीजन सिर्फ यही हैकिंग टेक्नोलॉजी है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है फ्रेंड्स कि इस हैकिंग टेक्नोलॉजी से बचने के लिए कोई एंटीवायरस नहीं है। किसी भी तरह का कोई सॉफ्टवेयर, कोई टूल आपको इस हैकिंग से बचा नहीं सकता है। सिर्फ आपकी अवेयरनेस ही बचाएगी। मैं आपको बताता हूं कि कैसे इस टाइप की हैकिंग से बचा जा सकता है। आप सोचेंगे कि ये फेसबुक के आईडी से ईमेल आई हुई है, तो फ्रेंड्स किसी भी फेक ईमेल आईडी से किसी को भी मेल करना बहुत आसान है। ये लिटरली कोई बच्चा भी कर सकता है। इसके लिए बहुत सारे टूल्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं। सो, इस टाइप की हैकिंग से बचने के लिए आपको चेक करना है कि किस लिंक पे आप क्लिक कर रहे हैं। For example in this case मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूं और यहाँ पे आ गया मेरा फेसबुक का पेज जहां पे मुझे अपना यूजर नेम और पासवर्ड देना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये आईपी एड्रेस डेफिनेटली फेसबुक का नहीं है। अगर ये फेसबुक की जेन्युइन साइट है तो यहाँ फेसबुक का एड्रेस दिखना चाहिए जो कि यहाँ नहीं है। तो आप यही समझ जाइए फ्रेंड्स कि ये किसी हैकर ने आपको एक मेल भेजी हुई है और ये आईपी एड्रेस उस हैकर का है, ना कि फेसबुक का। बस यही आपको फ्रेंड नो कर देना है। यही एक तरीका इससे बचने के लिए। अगर आपने यहाँ कुछ भी इंफॉर्मेशन अपने लिख दी, अपना पासवर्ड लिख दिया, इमीडिएटली आपकी डिटेल्स वहां हैकर के कंप्यूटर में कैप्चर हो जाएंगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर हैकर आपको आपके बैंकिंग पासवर्ड के लिए भी भेज सकता है। इसमें खास प्रॉब्लम यह है फ्रेंड्स कि ये बहुत ही आसान तरीका है। इस टाइप की हैकिंग करने के लिए कोई कोडिंग, कोई प्रोग्रामिंग की जरूरत नहीं है। लिटरली कोई भी इस टाइप की हैकिंग को कर सकता है। वंस अगेन फ्रेंड्स, इस टाइप की हैकिंग से बचने के लिए सिर्फ आपकी अवेयरनेस ही आपको बचा सकती है।
तो फ्रेंड्स, अगर अगली बार आपको इस टाइप की कोई मेल आती है तो प्लीज़ उसका आईपी एड्रेस जरूर चेक कीजिए एंड then decide कीजिए कि ये मेल एक्चुअली जेन्युइन मेल है या किसी हैकर ने भेजी हुई मेल है। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you and bye bye.